हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं गुजरात फ्लोरोकेम इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का quarter three F Y twenty three का रिजल्ट आ चुका है सामने। कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। गुजरात फ्लोरोकेम इस कंपनी की बात करें तो कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है, स्टैंडर्ड रिजल्ट है, सारी अमाउंट सब वो रिजल्ट के अंदर लैक्स के अंदर बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट है। कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर one lakh forty six thousand four hundred twenty one lakh rupees का कंपनी का टोटल इनकम है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम है वो कम हुई है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में 50% का यहाँ पर 40-50% का जंप देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के नेट एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर एंड अलग-अलग बहुत सारे एक्सपेंसेस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर ninety seven thousand seven hundred fifty eight lakh rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। जिस प्रकार से कंपनी की पर से बढ़ी है वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाता है। बाकी यार जिस प्रकार से इनकम कम हुई है वैसे एक्सपेंस भी कम हुआ है, ठीक है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशियल आइटम काटने के बाद कंपनी ने इस क्वार्टर के अंदर नेट प्रॉफिट जनरेट किया है thirty six thousand three hundred ninety eight lakh rupees का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले दोनों जगह पर कंपनी के प्रॉफिट्स है वो बढ़ते हुए नज़र आ जाता है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर अर्निंग पर शेयर ईपीएस की बात करें तो वो यहाँ पर thirty three point one three rupees पर ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के ईपीएस अर्निंग पर शेयर के अंदर भी बढ़िया सा जंप देखने को मिलता है। गुजरात फ्लोरोकेम इस कंपनी की बात करें तो यार कंपनी के शेयर में रिजल्ट के पहले पहले ही तेजी आना शुरू हो चुकी थी और ये तेजी यहाँ पर से मेरे को ऐसा लगता है एक इकतीस सौ साठ रुपये, पैंतीस सौ अस्सी रुपये और इकतालीस सौ रुपये के लेवल्स तक यहाँ पर बन सकती है। इस कंपनी के अंदर ये तीन बड़े टारगेट्स है और जो आप लोग इस कंपनी के अंदर खरीदारी करना चाहते हो या बाय ऑन डीप करना चाहते हो तो यार इस कंपनी के अंदर चौबीस सौ तीस रुपये, इक्कीस सौ सत्तर रुपये और उसके साथ साथ उन्नीस सौ रुपये के आसपास का लेवल है, जहाँ पर सॉरी अठारह सौ तेईस रुपये का लेवल है, वहाँ पर ख़रीदारी करने के मौके हैं। बाकी आप लोगों को मैं तो यही बोलूँगा, जो यहाँ पर आप लोग गुजरात केमिकल के अंदर इन्वेस्टेड हो, आप लोग होल्ड एंड कंटिन्यू करके चलो, प्रॉफिट में हो लॉस में हो नो मैटर। जो आप लोग इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड नहीं हो तो आप लोगों को यही सलाह रहेगी कि भाई अभी आप लोग इस कंपनी से दूर रहो, क्योंकि यार ये जो यहाँ पर कंपनी का शेयर है ना वो बहुत ही ज़्यादा हाई वॉलेटाइल है। मतलब आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ, कंपनी का शेयर यहाँ पर से आज से कुछ टाइम पहले यहाँ पर शेयर मार्केट में आया था 2019 में, ठीक है। तब से लेकर अभी तक कंपनी ने लोअर लेवल से बहुत ही अच्छी चढ़ाई की है, ठीक है। अभी यहाँ पर आप लोगों को इस कंपनी का ओवरऑल मैं चार्ट दिखाता हूँ।
यहाँ पर आप लोग देखने जाओगे तो यार कंपनी का यहाँ पर से शेयर आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है, ठीक है। अभी यहाँ पर से कंपनी का थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ रुपए इसके आसपास का मार्केट कैप है। कंपनी ऑलरेडी एक अच्छी बढ़िया कंपनी, बड़ी कंपनी बन चुकी है, ठीक है। तो देखो ये कंपनी का शेयर यहाँ पर से 2019 के अंदर मार्केट में यहाँ पर से एक अलग एंटिटी के तौर पर आया। कंपनी के शेयर में मैसिव गिरावट आई, आप लोग देख ही सकते हो कंपनी के शेयर में टॉप टू बॉटम ऑलमोस्ट साठ प्रतिशत एक कंपनी का शेयर गिर गया था, ठीक है। अभी यहाँ पर से पिछले एक साल के अंदर, दो साल के अंदर बहुत ही बढ़िया तेजी आई है, पर आप लोग ये तेजी ऐसे एक्सपेक्ट मत करना कि यार हर समय ऐसी तेजी आएगी। मेरे को ऐसा लगता है कि यार ये कंपनी के शेयर में जितना यहाँ पर आप लोग जो तेजी आई है ना, उससे यहाँ पर से कई ज़्यादा डरावनी यहाँ पर मंदी आ सकती है। तो मेरा आप लोगों को ये सलाह रहेगा कि यार अभी आप लोग इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हो, होल्ड कर सकते हो, बाकी न्यू इन्वेस्टमेंट अभी करने की इस कंपनी के अंदर ज़रूरत नहीं है, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। तो ये था हमारा ओपिनियन इस कंपनी को लेकर। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Good bye love, good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.